Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों अगेन आप सभी का स्वागत है और जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा न्यू बैच के न्यू वीडियोस हम बना रहे हैं, कंटिन्यूअसली आपके लिए मेहनत किया जा रहा है और डेली बेसिस पे आपके लिए नए डिजिटल बोर्ड पे नए नए फ्रेश तरीके से न्यू बैच के न्यू वीडियोस आपको मिल रहे होंगे। वैसे ऑलरेडी पूरा सिलेबस हमने पढ़ा रखा है, चाहे वो साइंस हो, चाहे मैथ्स हो, चाहे हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटिकल साइंस हो या फिर कोई लैंग्वेजेस के ग्रामर पार्ट हो, सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे। स्टार्टिंग के चैप्टर्स के भी, मिडल के चैप्टर्स को भी और एंडिंग के चैप्टर्स के भी आप अभी से ही वो वीडियोस को देख सकते हो। लेकिन जो न्यू बोर्ड पे न्यू बैच जो हमने स्टार्ट किया है उसके भी काफी सारे चैप्टर हमने पढ़ा दिए। मैथ्स वन की बात करूं, आज का जो लेक्चर है उसी बारे में है, nd Maths one यानी अलजेब्रा की बात करूं, चैप्टर नंबर थ्री यहां तक हम पहुंच गए, मतलब वन और टू अब तक कंप्लीट हो चुका है। इसके आगे आप कंटिन्यूअस देख चेक करते रहो कि क्या क्या वीडियोस आ रहे हैं, ठीक है। तो Polynomials जो ये चैप्टर है अभी फिलहाल में हमारा चल रहा था, और चैप्टर पॉलिनोमियल की बात करें तो आज हम लाए हैं लेक्चर नंबर सिक्स। और आपको अगर मैं याद दिला दूं, क्विक रिवीजन करा दूं, तो लेक्चर नंबर फाइव जो था, यानी इसके पहले वाला लेक्चर था, अगर आपने देखा होगा तो उसमें लेक्चर नंबर फाइव में हमने एक Practice set चालू किया था जिसका नाम था Practice set नंबर थ्री पॉइंट फाइव। अब वो जो Practice set थ्री पॉइंट फाइव था वो बहुत बड़ा था। मैंने उसी दिन आपको बोला था उस लेक्चर में, लेक्चर नंबर फाइव में मैंने बोला था कि वो Practice set बहुत बड़ा है, लगभग तेरह चौदह क्वेश्चन है और एक ही लेक्चर में कवर कराऊंगा तो डेढ़ से दो घंटे का वीडियो बनेगा। तो हमने उसको लगभग चालीस पचास मिनट के अंदर ही वीडियो को रोक दिया था और उसके हमने लगभग छह या सात एग्जाम्पल कराए थे। आज हम इस लेक्चर में उसी Practice set को, यानी Practice set नंबर थ्री पॉइंट फाइव के जो रिमेनिंग एग्जाम्पल्स है उसको कंटिन्यू करेंगे, जो कि किसके ऊपर बेस्ड थे, हमारे रिमाइंडर थ्योरम और फैक्टर थ्योरम के ऊपर बेस्ड थे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगेन एक क्विक रिवीजन बताना चाहूंगा कि रिमाइंडर थ्योरम और फैक्टर थ्योरम होता क्या है, क्विक नजर डालेंगे उसके ऊपर और फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलो ध्यान देना बच्चा, ठीक है। चलो देखो ये आ गया फिर से रिमाइंडर थ्योरम। तो मैंने आपको बताया था ये चीज पिछले लेक्चर का है, लेकिन फिर से रिवाइज करा रहा हूं। रिमाइंडर थ्योरम में जो भी पॉलिनोमियल दिया रहेगा वो आपको लिखना है डिविडेंड के तौर पे, जो भी रहेगा पी ऑफ एम के रहेंगे तो एम लिखना है, पी ऑफ एम एक्स रहेगा तो एक्स लिखना है। तो ये लिखने के बाद आपको डिविजर लिखना है। डिविजर जो रहेगा उसका अपोजिट जो भी दिया रहेगा, जैसे प्लस थ्री है तो उसका अपोजिट माइनस थ्री लेना है और उसको डाल देना है हमारे पॉलिनोमियल के अंदर और उसके वैल्यूज को हम लोग को सॉल्व करके निकालना है। अगर जो रिमाइंडर निकलेगा, यानी पी ऑफ जो भी वैल्यू है, वैल्यू ऑफ the polynomial जिसको बोलते हैं, वो वैल्यू जो निकलेगा वो अगर जीरो निकलेगा तो समझ जाना कि वो रिमाइंडर जीरो है। रिमाइंडर जीरो आ गया मतलब वो क्या है, फैक्टर है। फैक्टर थ्योरम की बात करें, वैसे तो ये प्रोसेस में सिर्फ रिमाइंडर निकलता है, रिमाइंडर थ्योरम से हमें रिमाइंडर निकलता है, लेकिन वही अगर फैक्टर थ्योरम की बात करें तो अगर रिमाइंडर जीरो आ जाता है तो मतलब वो फैक्टर है, और अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आता, not equal to zero आता, तो वो फैक्टर नहीं है। तो ये सब चीज के बेस पे हमने बहुत सारे एग्जांपल्स Practice set नंबर थ्री पॉइंट फाइव के किए थे। आज हम उसी को कंटिन्यू करेंगे। तो हमने छह या सात एग्जाम्पल, कितना सेवन एग्जाम्पल करा दिया। आप देख सकते हो ये एग्जाम्पल हमने लास्ट में कराया था पिछले लेक्चर में, ये क्वेश्चन नंबर सेवन हमने कराया था। आज हम उसका अगला एग्जाम्पल कराएंगे जो कि ये क्वेश्चन नंबर एट। यहां से हम शुरू करते हैं, ठीक है। रेडी हो? कुर्सी की पेटी टाइटली बांध लो, वीडियो को एंड तक देखना, ठीक है। और एक रिक्वेस्ट है यार, इतना मेहनत क्यों कर रहे हैं आपके लिए, प्लीज शेयर करते रहना, अपने सारे दोस्तों को बताना कि Rahul sir is making the new videos for you guys, just to अपग्रेड द क्वालिटी ताकि ये सालों साल ऐसे ही चलते रहे, ठीक है ना। तो यहाँ पे ध्यान दो क्या बोल रहा है, if x is equal to two is a factor of this thing. तो सबसे पहले तो ये आपको दिया हुआ है, ये क्या है आपके लिए एक पॉलिनोमियल है, यानी पी ऑफ एम दिया हुआ है, माफ करना एक्स दिया हुआ है, एक्स के फॉर्म में दिया हुआ है। तो पी ऑफ एक्स का जो वैल्यू है यानी पॉलिनोमियल्स है वो आपको दिया हुआ है x cube minus m x square plus ten x minus twenty, ये आपको दिया हुआ है। और साथ ही में बोल रहा है कि एक्स माइनस टू जो है फैक्टर है, एंड एक्स माइनस टू जो है इज अ फैक्टर, ये किसका फैक्टर है, इस पॉलिनोमियल का, यानी इस पी ऑफ एक्स का फैक्टर है। तो अगर कभी भी आपको बोल के ही दिया है कि भाई x minus two उसका फैक्टर है, तो इसका मतलब मेरा रिमाइंडर इस केस में क्या होगा, जीरो होगा, यानी मेरा जो रिमाइंडर होगा, देयरफॉर रिमाइंडर, आप ऐसा लिखो इसको, therefore, therefore remainder will be equal to कितना होगा, रिमाइंडर जीरो होगा। इसका मतलब जो मेरा ये माइनस टू है ना, डिवीजर क्या है, divisor x minus two, minus two का उल्टा प्लस टू, यानी पी ऑफ जो टू होगा इसका वैल्यू हमारा जीरो होगा। ऐसा उन्होंने क्वेश्चन में ही बोल के रखा है। इतना तो दिमाग मेरा चल गया, ठीक है। क्वेश्चन पूछा क्या है, निकालना क्या है, find the value of m, m निकालना है और कुछ नहीं। तो सबसे पहले जो हमारा ओरिजिनल क्वेश्चन है उसको हम लिखेंगे, that is p of x is equal to x cube minus m x square plus ten x minus twenty, ठीक है। तो फैक्टर थ्योरम के हिसाब से हम लोग इसमें क्या करेंगे, x के जगह पे जो टू है, देखो यहाँ पे x के जगह पे क्या डालना है, हमें टू डालना है, तो x के जगह पे हम टू डालेंगे तो टू का क्यूब हो जाएगा माइनस एम, x के जगह पे टू प्लस टेन एक्स के जगह पे टू माइनस ट्वेंटी। सॉल्व कर लो बच्चा, क्या हो जाएगा, पी ऑफ टू का वैल्यू हमें पता है, क्वेश्चन में ही दे रखा है कि भाई x minus two उसका फैक्टर है और उसका फैक्टर है, इसका मतलब रिमाइंडर जीरो है और रिमाइंडर जीरो है, इसका मतलब p of to जो है इसका वैल्यू आएगा जीरो। तो zero is equal to two का क्यूब कितना होता है eight, minus two multiply by m होता है two m, two multiply by ten होता है ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी, ठीक है। तो zero is equal to eight minus two m plus twenty minus twenty भाई कट गया, इतना ही बचेगा, एट माइनस टू एम बचा, माइनस टू एम को उधर भेज दूँगा तो ये क्या हो जाएगा two m is equal to eight हो गया, तो therefore m is equal to eight upon two हो जाएगा, तो देयरफॉर एम का वैल्यू हो जाएगा एट डिवाइड बाई टू कितना होता है, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, तो m is equal to four. तो हमें जो क्वेश्चन का आंसर निकालना था कि हमारा एम का वैल्यू बताओ, तो हमने निकाल दिया the value of m is four. इस तरीके से ऐसे क्वेश्चंस को बच्चा सॉल्व किया जाता है, बहुत ही ईजी एग्जाम्पल होता है और बहुत ही आराम से हम ऐसे क्वेश्चंस को निकाल सकते हैं। अरे एक सेकेंड, देखो एक गड़बड़ क्या हो गया, ये x का स्क्वायर है, इधर स्क्वायर आएगा बच्चा, माफ करना मेरे को, ठीक है, फोर एम आएगा, ठीक है ना। थोड़ा सा आंसर में चेंजेस है, ज्यादा कुछ नहीं चेंजेस आएगा, बताता हूं क्या, देखो ध्यान देना क्या था यहाँ पे, m का टू का स्क्वायर, तो मैंने स्क्वायर लिखना भूल गया ना, तो ये हो जाएगा फोर एम, ठीक है, टू का स्क्वायर फोर एम हो जाएगा, तो ये हो जाएगा eight minus four m, four m उधर जाएगा तो four m is equal to eight, therefore m is equal to eight divide by four हो जाएगा, फोर टू ज़ा एट, एम का वैल्यू टू आएगा। माफ करना मेरे को, कभी कभी हो जाता है यार, दिमाग हमारा दस जगह पे चलता रहता है, दस सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं हम लोग, तो थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, कोई बात नहीं, गलती से हुआ, हमने वो स्क्वायर जो ऊपर था एक्स का स्क्वायर था वो स्क्वायर लिखना भूल गए और उसको सॉल्व करते गए, इसके लिए कंफ्यूजन हुआ, बट don't worry, हमने उसको करेक्ट कर दिया, रेक्टिफाई कर दिया और सही आंसर आपके सामने निकाल के दिखा दिया, that is m is equal to two. Clear, समझ में आ गया? आगे बढ़ जाते हैं। चलो अगला क्वेश्चन क्या है, by using factor theorem determine whether q of x is a factor of p of x और नॉट। तो यहां पे दो वैल्यू दिया हुआ है, एक तो दिया है पी ऑफ एक्स का एक पॉलिनोमियल और दूसरा है क्यू ऑफ एक्स का एक पॉलिनोमियल एक्स माइनस वन, जो कि एक डिवीजर जैसा है। तो बस आपको ये पता लगाना है कि ये जो है क्यू ऑफ एक्स जो है यानी डिवीजर इसका फैक्टर है कि नहीं, तो बाय फैक्टर थ्योरम कर सकते हैं, सेम वही चीज और कुछ नहीं है भाई, ठीक है। इसके अंदर दो क्वेश्चन है, मैं एक ही कराऊंगा, एक आपके लिए छोड़ूंगा, ठीक है। तो वन फर्स्ट वाला मैं करा रहा हूं, इसका सेकंड वाला आप लोग के लिए छोड़ूंगा। तो इसमें सबसे पहले कुछ नहीं करना है, आपको लिख देना है पी ऑफ एक्स, ये क्या है आपके लिए डिविडेंड है। पी ऑफ एक्स क्या है आपके लिए, क्या होता है, डिविडेंड होता है, तो लिख दो डिविडेंड जो कि पी ऑफ एक्स है, वो क्या दिया हुआ है आपका x cube minus x square minus x minus one ये आपको दिया हुआ है, ठीक है। अब उसके बाद आप लिखते हो डिविजर, तो डिविजर आपके लिए क्या है, क्यू ऑफ एक्स जो है वो आपको दिया हुआ है, जो कि है क्या दिया है एक्स माइनस वन। अब इसका उल्टा ले लेंगे, एक्स माइनस वन है तो हम लोग एक्स का वैल्यू क्या लेंगे, प्लस वन, उल्टा लेते हैं ना, तो take x is equal to plus one, ठीक है। और इसको लेके हम क्या करेंगे, हमारे किसमें डालेंगे, मेन इक्वेशन में, जो हमारा डिविडेंड वाला है, इसको आप इक्वेशन नंबर वन मान लो, इसको उठा के डाल दो put in equation number one, ठीक है। तो हमारा जो फैक्टर थ्योरम है क्या बोलता है, according to factor theorem, factor theorem क्या बोलता है हमारा, फैक्टर थ्योरम ये बोलता है कि जो वैल्यू है उसके अंदर डाल दो। तो हमारा पी ऑफ एक्स की जगह पे क्या डालना है, हमें वन डालना है, is equal to x cube है तो यानी वन का क्यूब माइनस एक्स स्क्वायर है यानी वन का स्क्वायर माइनस एक्स है मतलब वन माइनस वन, ठीक है। सॉल्व कर लो, इज इक्वल टू वन का क्यूब वन माइनस वन का square one minus one minus one, ठीक है। वन माइनस वन होता है जीरो, ठीक है। देखो यहां पे ध्यान से क्या बोल रहा है, x square minus x minus one ना, तो माइनस वन, ठीक है। देखो ध्यान से इस चीज को देखो, क्या आएगा हमारा आंसर, इस चीज को देखो, हमारा जो आंसर आ रहा है वो क्या आ रहा है, one minus one zero, minus one minus one होता है माइनस टू। तो हमारा जो पी ऑफ वन आ रहा है बच्चा, ये नॉट इक्वल टू जीरो आ रहा है। अगर आप देखोगे कैसे, तो पी ऑफ वन का जो आंसर आ रहा है, पी ऑफ वन का जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है माइनस टू। तो P of one is minus two, तो P of one two minus two आ रहा है मतलब जीरो के बराबर नहीं आ रहा, तो P of one is not is equal to zero. तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, therefore by factor theorem, factor theorem के आधार पे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि हमारा जो डिवीजर है जिसका नाम है x minus one, तो therefore by factor theorem q of x, q of x जो कि है मेरा x minus one, हमें क्वेश्चन यही पूछा है ना, q of x के फॉर्म में पूछा है, तो हमें बोल रहा है कि q of x p of x का फैक्टर है कि नहीं, तो हमारा ये इसका फैक्टर नहीं है, मतलब q x p of x का फैक्टर नहीं है, तो q of x is not a factor of p of x, खत्म कहानी। हमें ये नहीं बोला था x minus one is polynomial x cube minus x square minus x minus one का है कि नहीं, हमें पूछा था q of x p of x का है कि नहीं, तो हमने बता दिया भाई जीरो नहीं आया, रिमाइंडर जीरो नहीं आता है, वैल्यू ऑफ पॉलिनोमियल जीरो नहीं आता है, तो सीधी सी बात है ये फैक्टर नहीं हो सकता। इस तरीके से हमने बता दिया। क्लियर समझ में आ गया? देख लो अच्छी तरीके से, क्लियर हो गया होगा उम्मीद करता हूं। ओके चलो आगे बढ़ जाते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, ध्यान देना इस पे। Next question is that if x raised to 31 plus 31, x raised to 31 है plus 31 is divided by x plus 1, find the remainder. भाई रिमाइंडर निकालना है, बहुत इजी क्वेश्चन है, रिमाइंडर थ्योरम से निकाल देंगे। सबसे पहले जो चीज दिया हुआ है यानी ये आपका डिविडेंड है, क्या है x के फॉर्म में, यानी p of x दिया हुआ है जो कि है x raised to 31 plus 31। क्या दिया हुआ है, x raised to 31 plus 31 आपको दिया हुआ है, ठीक है। इसको मुझे, इसको मैं क्या कर लूंगा, इक्वेशन नंबर वन मान लूंगा, और इसको मुझे डिवाइड करना है किससे, x plus one से, तो वो मेरा क्या हो जाएगा, डिवीजर हो जाएगा। तो divisor is equal to x plus one. तो हम लोग क्या ले सकते हैं, take x is equal to क्या लेंगे, प्लस वन का उल्टा क्या हो जाएगा, माइनस वन, और इसको उठा के डाल देंगे put in equation number one. हम इसको उठा के इक्वेशन नंबर वन में डाल देंगे। ऐसे ही करते हैं ना हम रिमाइंडर थ्योरम में। तो हम लोग क्या करेंगे, बाय रिमाइंडर थ्योरम लिख दो, लिखने का रहता है तो लिख देने का, नहीं तो नहीं लिखने का, कोई दिक्कत नहीं है। रिमाइंडर थ्योरम क्या है मेरा, p of x, p of x क्या है मेरा, x के जगह पे माइनस वन, तो p of minus one is equal to x के जगह पे क्या लिखोगे, minus one raise to thirty one plus thirty one, बराबर। सॉल्व कर लेते हैं इसको, तो ये हो जाएगा minus one raise to thirty one. कभी भी एक चीज याद रखना, अगर कभी भी आपको वन आया, वन रेस टू समथिंग आया, कोई भी चीज हो सकता है, एक्स कोई भी नंबर हो सकता है, या फिर minus one raise to something आया, तो अगर minus one raise to something आया लेकिन वो समथिंग यानी जो पावर में पॉजिटिव नंबर है, ठीक है, और एक इवन नंबर है, तो आंसर जो आएगा वो पॉजिटिव आएगा। इवन नंबर है तो मतलब two four six eight ten twelve thirteen fourteen करते करते एक लाख क्यों ना आने दो, लेकिन एक लाख में अगर वो इवन है तो वो पॉजिटिव आंसर आएगा, मतलब आंसर वन आएगा। लेकिन अगर minus one raise to three आया, फाइव आया, सेवन आया, यानी ऑड नंबर आया, तो answer will be come minus one only, ठीक है। तो यहाँ पे minus one raise to thirty one का आंसर माइनस वन ही आएगा, ये पूरे का minus one raise to thirty one, मतलब माइनस वन को थर्टी वन बार मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस वन ही आएगा, क्योंकि one multiply by one one ही होता है ना भाई। तो थर्टी वन, थर्टी बार करोगे तो वन आएगा, लेकिन थर्टी फर्स्ट, थर्टी फर्स्ट बार करो उसको, one multiply by minus one करो, फिर से माइनस वन ही आएगा। तो यानी minus one raise to thirty one is minus one plus thirty one, तो minus one plus thirty one is thirty one minus one यानी थर्टी। तो आपका आंसर कितना आ गया, थर्टी। तो P of minus one is equal to thirty, ये आ गया आपका थर्टी। देयरफॉर जो आपको पूछा था, आपको क्या पूछा था, रिमाइंडर निकालने पूछा था, तो आपका जो रिमाइंडर आ गया वो आ गया थर्टी। खत्म कहानी, यही आपका क्वेश्चन का आंसर है। रिमाइंडर आपको पूछा था थर्टी, आप कितने आसानी से यहाँ पे रिमाइंडर का जो वैल्यू है बच्चा निकाल चुके हो। क्लियर है? कितना इजी एग्जाम्पल है, आप खुद ही बताओ, खुद ही बताओ कि कितना इजी है, मतलब इससे सिंपल क्या कोई चीज हो सकती है क्या बच्चा?
समझ में आ रहा है कि नहीं बच्चा? कमेंट करके बताओ, कमेंट होना चाहिए इसी बात पे, ठीक है। आगे बढ़ जाए हम लोग, अगले क्वेश्चन पे चले। चलो क्वेश्चन नंबर 10 कंप्लीटेड, अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 पे। Question number 11, show that m minus one is a factor of this thing and this thing. भाई दो दो चीज पूछ लिया, थक गए सॉल्व करते करते, लेकिन ये लोग मानते नहीं, इतना क्वेश्चन दे रखा है इस Practice set के अंदर, मानते ही नहीं है ये लोग। चलो क्या करना है इसको हम लोग को, ये है हमारा डिवीजर, ये हमारा इसका m raise to twenty one, मतलब पी ऑफ एम हमें दिया है, क्या दिया है, m raise to twenty one minus one. इसको मान लो इक्वेशन नंबर 1। फैक्टर क्या है, देखो दो चीज सॉल्व होगा यहाँ पे, दो चीज सॉल्व होगा, एक तो यहाँ पे ये सॉल्व होगा पी ऑफ एम, यहाँ पे m raise to twenty two minus one, दो क्वेश्चन दिया हुआ है, यानी एक m raise to twenty one minus one, एक m raise to twenty two minus one. तो यहाँ पे ये डिविडेंड हो गया, वैसे डिवीजर आपको दिया हुआ है, दैट इज ये आपका डिविडेंड है और ये डिवीजर है आपका, that is m minus one, ठीक है। ये m माइनस वन दिया हुआ है तो हम लोग क्या लेंगे, take m is equal to कितना लेंगे यहाँ पे, 1 लेंगे और इसको उठा के डाल देंगे 1 में, put in equation number 1, ठीक है। तो as by factor theorem, factor theorem उसके आधार पे क्या हो जाएगा, p ऑफ m के जगह पे m के जगह पे 1 डालना है, तो p ऑफ 1, कलर चेंज कर लेता हूं, p ऑफ 1 हो जाएगा इज इक्वल टू m के जगह पे 1 आ जाएगा, रेज टू 21 माइनस 1, ठीक है। P of 1 is equal to 1 raise to 21, 1 रहेगा कि माइनस 1 रहेगा, 1 ही रहेगा क्योंकि नंबर खुद पॉजिटिव है ना। 1 को कितने बार भी मल्टीप्लाई करो, 1 मल्टीप्लाई बाय 1 मल्टीप्लाई बाय, ऐसा 21 बार करना है, तो 1 multiply by any odd number any even number, वो 1 ही रहेगा। हमने बात की थी माइनस वन के केस में ऊपर पॉजिटिव, अ, इवन नंबर है तो पॉजिटिव आएगा, ऑड नंबर है तो निगेटिव है, लेकिन 1 के लिए तो ऐसा कुछ रूल ही नहीं है। तो 1 raise to twenty one is 1 minus 1, तो पी ऑफ 1 का जो वैल्यू आ गया वो आ गया 0, ठीक है। और अगर 0 आता है तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, therefore, therefore, therefore by factor theorem हम लोग क्या बोल सकते हैं, P of 1 is equal to 0 आया, यानी रिमाइंडर मेरा 0 आया, तो बाय फैक्टर थियरम ये जो m माइनस वन है, by factor theorem m minus one ये एक फैक्टर है, इज अ फैक्टर ऑफ किसका फैक्टर है, इसका, यानी m raise to twenty one minus one का फैक्टर है। तो हमें क्वेश्चन यही पूछा था कि पता, पता लगाओ कि ये इसका फैक्टर है कि नहीं, तो हमने पता लगा दिया कि भाई जो मेरा वैल्यू ऑफ पॉलिनोमियल है यानी रिमाइंडर जो है वो जीरो आया, और जीरो आता है तो मेरा वो फैक्टर होता है, खत्म। इसको देख लो, इसको कैसे करना है, ये P of m, m ratio twenty two minus one है, ठीक है। इसको मान लो आप इक्वेशन नंबर 1, इसको मान लिया, इसको मान लिया आप इक्वेशन नंबर 1। अब डिवीजर लिखो, डिवीजर यहां पे भी सेम ही है उसके जैसा, जो कि है m माइनस वन। तो यहां पे हम लोग क्या लेंगे, टेक m का वैल्यू क्या लेंगे, 1 लेंगे, और इसको डाल देंगे put in equation number 1। 1 में डाल दोगे तो क्या मिलेगा, p M के जगह पे क्या डालोगे, 1 is equal to m raise to twenty two यानी 1 रेस टू 22 माइनस 1, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, 1 रेस टू 22 करूंगा तो भी 1 ही आएगा, 1 माइनस 1 0 होता है, तो पी ऑफ 1 ये आ गया 0, तो पी ऑफ 1 यहाँ पे भी 0 है, इसका मतलब एज या फिर बाय, ऐसा लिखो, देयरफॉर बाय फैक्टर थियरम, जो हमारा फैक्टर है m minus one is a factor of m raise to twenty two minus one, मतलब ये दोनों ही जो डिविजर है मेरे m माइनस वन, ये दोनों को ही क्या है, फैक्टर है, ठीक है, समझ में आ गया, क्लियर। तो इस तरीके से ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो आपको सॉल्व करना है, बहुत इजी है। चलो आगे बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्लियर है कि नहीं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, question number 12, second last question क्या बोल रहा है, if x is equal to 2 and x minus one by two both are factors of polynomials. मतलब हमें दो डिविजर दे रखे हैं, एक ये डिविजर है और एक ये डिविजर है। हमें बोल रखा है ये दोनों फैक्टर्स है पॉलिनोमियल के, ये रहा पॉलिनोमियल इतना लंबा चौड़ा, ठीक है। हमें बोल रहा है कि m का वैल्यू n का वैल्यू 2 है, ऐसा बताना है, बहुत ईजी है, कुछ नहीं करना, दिमाग लगाओ। क्या करना है, सबसे पहले जो पॉलिनोमियल है किसके फॉर्म में दिया हुआ है, x के फॉर्म में, यानी मेरा जो मेन पॉलिनोमियल है वो क्या है, p ऑफ x है। क्या है उसका value, n x square minus five x, n x square minus five x plus m, plus m, ये मेरा पॉलिनोमियल है। इसको चाहिए तो आप इक्वेशन नंबर 1 मान लो। अब इसमें दो चीज बोल रहा है, पहला बोल रहा है कि if x minus two are factor और ये वाला फैक्टर, तो एक एक करके लेते हैं। तो पहला ये लेता हूं, तो ये मेरा फैक्टर है, तो गिवन दैट, ऐसा लिखो, ऐसा लिखता हूं मैं कि given that, given that x minus two is a factor of p of x, मतलब x माइनस टू जो है ये मेरा फैक्टर है p ऑफ x का। तो अगर ऐसा होता है, अगर फैक्टर है तो इसका मतलब x माइनस टू का अपोजिट क्या हो जाएगा, प्लस टू, यानी p ऑफ टू जो होगा उसका वैल्यू आ जाएगा जीरो, मतलब देयरफॉर रिमाइंडर जीरो ना, क्योंकि जब वो फैक्टर हमारा होता है, कोई भी डिवीजर किसी भी पॉलिनोमियल का अगर वो फैक्टर होता है तो रिमाइंडर जीरो होता है। तो देयरफॉर यहां पे क्या है, रिमाइंडर जो है वो क्या है, जो कि p ऑफ टू होगा वो जीरो होगा, ठीक है। तो उसको उठा के हम डालेंगे, हम इसके हिसाब से, मतलब किसमें डालेंगे, इक्वेशन नंबर 1 में। तो इससे क्या मिला हम लोग को, p of two is equal to zero, मतलब x का वैल्यू 2 मिल गया। तो देयरफॉर, देयरफॉर x का वैल्यू क्या है, 2। यहाँ पे क्या है, x का वैल्यू हमें 2 मिल गया। तो हम लोग क्या करते हैं, फ्रॉम 1 मेन पॉलिनोमियल यहां से चालू करते हैं, जो कि है हमारा फैक्टर थियरम, या जो भी आप बोलना चाहते हो बोल सकते हो। Therefore, therefore by factor theorem.
Therefore by factor theorem क्या बोलता है, ये जो मेरा p of x है, x के जगह पे लिखना है two is equal to n, x के जगह पे 2 इसका स्क्वायर माइनस फाइव, x के जगह पे 2 प्लस m। इसको सॉल्व करते हैं। P of 2 का वैल्यू इन्होंने रखा है 0, तो 0 आ गया। 2 का स्क्वायर होता है 4, तो ये हो गया four n, two multiply by five is minus ten plus m. अब इसको मैं प्रॉपर सॉल्व करूँ तो माइनस टेन को उधर भेज दूंगा तो प्लस टेन हो जाएगा, is equal to ये हो जाएगा फोर एन प्लस एम। अगर मैं एम और एन को एक साथ ऐसा करके लिखूं, ठीक है, तो भी कोई दिक्कत है क्या? नहीं, तो मैं इसको सीधा कर देता हूं बस, मतलब इस वाले को इधर, इस वाले को इधर कर देता हूं, तो four n plus m is equal to ten हो जाएगा, और इसको मान लेता हूं इक्वेशन नंबर वन, ठीक है, इसको मैंने मान लिया इक्वेशन नंबर वन। समझ में आया? यहां तक क्लियर हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं है आप लोग को, यहां तक कोई क्लियर, कोई कोई परेशानी नहीं। चलो एक लाइन यहां पे खींच रहा हूं सेफ्टी के लिए, ताकि उधर सॉल्व कर सकूं, ठीक है, यहां पे भी एक लाइन खींच देता हूं ताकि क्वेश्चन से उसका डिस्टर्बेंस ना हो, ठीक है। अब बच्चा यहां पे बिल्कुल एकदम करीबी से ध्यान से देखना, क्या बता रहा हूं। ये मैंने एक बार क्या लिया था, x माइनस टू एक फैक्टर है, लेकिन x minus one by two भी तो फैक्टर है, तो ऑल्सो हम यहां पे लिखेंगे also given that, also given that कि x minus one by two जो है ये भी फैक्टर है, तो x minus one by two is a factor of p of x। और अगर ऐसा होता है तो इसका मतलब क्या है कि रिमाइंडर मेरा जो होगा इस केस में, इस केस में जो रिमाइंडर होगा, देयरफॉर ऐसा लिखो, देयरफॉर रिमाइंडर जो कि होगा माइनस वन बाई टू का उल्टा, यानी p of one by two जो होगा वो भी होगा जीरो। समझ में आ रहा है? तो हम लोग बोल सकते हैं कि इस केस में, इस केस में मेरा x का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन बाई टू। तो अगर मैं जो हमारा फैक्टर थ्योरम लिखूं, बाय अगेन जो मेरा फैक्टर थ्योरम है, अगेन बाय फैक्टर थ्योरम, इसके आधार पे मैं ये बोल सकता हूं कि जो हमारा ओरिजिनल इक्वेशन है, इक्वेशन नंबर वन, इसको मैं उठा के किसमें डालूंगा, वन में डालूंगा ना, तो इक्वेशन नंबर वन जो है मेरा, इसमें जो p of x है, इस बार x की जगह पे मैं क्या डालूंगा, p of x, x के जगह पे मैं लिखूंगा one by two is equal to n x square, यानी n x के जगह पे वन बाई टू इसका स्क्वायर, फिर माइनस फाइव एक्स के जगह पे one by two plus m. अब इसको मैं सॉल्व करूं बच्चा, ध्यान देखना, तो ध्यान से देखना, इसको अगर मैं सॉल्व करूं तो p of one by two क्या है, p of one by two तो जीरो है मेरा, ये दूसरा कंडीशन में जीरो आ गया, is equal to one by two का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये एन तो रहेगा ही, एन रहेगा ही, वन बाई टू को वन का स्क्वायर वन, नीचे टू का square four, minus five multiply by one is five, नीचे आ गया टू प्लस एम। सॉल्व करते जाओ तो ये आएगा zero is equal to n by four minus five by two plus m. हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए एक इक्वेशन बन जाए जैसे ये बना। तो हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे इसको, देखो ध्यान से समझना। ये माइनस फाइव बाई टू का मुझे कुछ काम नहीं है, ठीक है, फिलहाल में, तो मैं उसको उधर भेज दूंगा। तो मैं फाइव बाई टू को इधर भेज दिया, माइनस फाइव बाई टू इधर आ गया जीरो के पास, प्लस फाइव बाई टू बन गया। इधर क्या बच गया अकेले, एन बाई फोर बच गया, प्लस एम बच गया। क्या मैं इधर कुछ क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर सकता हूं बच्चा, कोई दिक्कत होगी क्या करने में? नहीं होगी। इधर करूं, नया पेज पे सॉल्व करूं कि इधर करूं, बताओ आप लोग, नया पेज ले लेता हूं चलो, ठीक है। वापस से वो इक्वेशन लिखता हूं, that is five by two is equal to Five by two is equal to n by four plus m, यही हमारा इक्वेशन है। इसको कंटिन्यूस सॉल्व कैसे करूंगा, ये फाइव बाई टू को मैं एज ए रहने देता हूं यहाँ पे। ये देखो क्रॉस मल्टीप्लाई, इसके नीचे कुछ नहीं है मतलब वन, तो cross multiply n multiply by one is n plus four multiply by is is four m, नीचे फोर, ठीक है। तो यहाँ पे फोर है बराबर, अगर मैं फोर को भी उधर भेज दूं तो ये हो जाएगा फाइव बाई टू, ये फोर जो डिवाइड में है इसके पास आएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा और उधर अकेला बचेगा एन प्लस फोर एम। यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर हो जाएगा, फाइव मल्टीप्लाई बाई टू हो जाएगा, ten is equal to n plus four m हो गया, ठीक है। मुझे सिर्फ एन का वैल्यू अगर मान लो चाहिए तो इस फोर एम को टेन के पास अगर मैं भेजता हूं तो टेन इधर ही है, ये प्लस फोर एम टेन के पास जाएगा तो माइनस फोर एम हो जाएगा और इधर अकेला बचेगा एन। इसको मैं सीधा कर लूं तो n is equal to ten minus four m हो जाएगा, ठीक है। और इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर टू, मतलब मुझे एन का एक वैल्यू मिला जो कि है टेन माइनस फोर एम। और अगर हमारा इक्वेशन नंबर वन अगर आप देखोगे तो वो था four n plus m is equal to ten, ठीक है, four n plus m is equal to ten. तो अगर मैं इक्वेशन नंबर वन लिखूं from equation number one, equation number one क्या है मेरा, देखो ध्यान से, ये है four n plus m is equal to ten, लिखो यहां पे four n plus m is equal to ten. लेकिन हमारा इक्वेशन नंबर टू बोलता है कि एन का वैल्यू ये है, तो इस एन के जगह पे क्या ये वैल्यू मैं डाल सकता हूं, डालो तो फोर एन के जगह पे मैं नया कलर लेता हूं यहां से ताकि आपको डिफरेंशिएशन में आसानी हो जाए। इस फोर, फोर तो मैं लिखा, एन के जगह पे मैं डाल रहा हूं ten minus four m plus m is equal to ten, और ये कहां से आया, ये आया फ्रॉम इक्वेशन नंबर टू, ठीक है, समझा, ओके। तो फोर मल्टीप्लाई बाय टेन हो जाएगा फोर्टी, माइनस है four multiply by four is sixteen m, समझ में आया, अंदर मल्टीप्लाई किया और कुछ नहीं, plus m is equal to ten. Solve कर लो, देखो minus sixteen m plus m यानी forty minus fifteen m is equal to ten, ठीक है, माइनस फिफ्टीन एम को उधर भेज दूंगा तो ये फोर्टी, ठीक है, टेन को इधर लाऊंगा तो minus ten, minus fifteen m को उधर भेज दिया तो प्लस फिफ्टीन एम, फोर्टी में से टेन गया थर्टी बचा, thirty is equal to fifteen m, तो देयरफॉर एम का जो वैल्यू आएगा वो आएगा thirty divide by fifteen, therefore m का जो वैल्यू आया वो आया फिफ्टीन, थर्टी से फिफ्टीन को डिवाइड करो, फिफ्टीन टू जा थर्टी होता है, तो यानी एम का वैल्यू टू आ गया। मेरा एम का वैल्यू मैंने निकाल दिया, ध्यान देना, ध्यान देना, एम का वैल्यू मैंने निकाल दिया, एन नहीं निकला। अब मुझे एन भी निकालना है तो इसको उठा के मैं कहां डाल दूंगा, इक्वेशन नंबर टू में, put in equation number two, यानी ये एम का वैल्यू उठा के इक्वेशन नंबर टू में डाल दूंगा। तो ध्यान देना बच्चा, ध्यान देना इस चीज को, एन क्या है टेन माइनस फोर m, n क्या है मेरा, एन जो है वो है टेन माइनस फोर एम। थोड़ा मैंने बड़ा खींचा है जानबूझ के ताकि थोड़ा समझने में आसानी लगे। इसका भी और थोड़ा शॉर्टकट भी हो सकता है, तो मैंने स्टेप्स को थोड़ा एग्जैजरेट किया है, यानी थोड़ा बड़ा बड़ा दिखाया है ताकि आप लोग को और क्लियर वे में समझ में आए, ठीक है। तो n is equal to ten minus four m, लेकिन m का वैल्यू तो टू पता है, तो n is equal to ten minus four, m के जगह पे लिखूंगा टू, क्योंकि m का वैल्यू क्या है, टू है। तो सॉल्व करते जाओ तो n is equal to ten minus four two ज़ा एट होता है, तो n का वैल्यू आ गया टू। तो इसका मतलब मेरा देयरफॉर क्या बोल सकते हो, देयरफॉर जो आपका m का वैल्यू जो आया और n का जो वैल्यू आया वो भी आपका टू आया, यानी दोनों के दोनों वैल्यू टू आया। और यही चीज हमें प्रूफ करना था, हैंस प्रूव्ड। यही चीज आपको शो करने बोल रहा था। क्या बोल रहा था पीछे क्वेश्चन में देखो कहां गया, यही क्वेश्चन है ना, क्या बोल रहा था कि आपको शो करना है, show that m is equal to n is equal to two, यानी m और n दोनों का वैल्यू टू आना चाहिए। तो हमने शो करके दिखा दिया कि m और n का वैल्यू टू है। तो आप देख सकते हो दो पेज लग गए बकायदा हम लोग को सॉल्व करने में, इतना बड़ा ये एग्जाम्पल था, लेकिन हमने बिल्कुल हार नहीं मानी और बेहतरीन तरीके से आपको सॉल्व करके दिखाया। और आपको उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छे तरीके से आपको इसका कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो गया होगा। क्लियर है बच्चा? ओके, आगे बढ़ जाए, एक आखिरी क्वेश्चन, एक लास्ट क्वेश्चन, चलो देख लेते हैं क्या है क्वेश्चन। ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। चलो इसमें भी दो एग्जांपल है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का पहला एग्जांपल क्या बोल रहा है, पी एक्स का जो वैल्यू है वो ये है। तो लिखो यहाँ पे p of x is equal to two plus five x आपको दिया हुआ है। हमें बोल रहा है पी ऑफ टू निकालना है, फिर पी ऑफ माइनस टू निकालना है और पी ऑफ वन निकालना है और सबको प्लस माइनस करना है जो भी है। तो चलो सबसे पहले निकालेंगे, इसको मान लेता हूँ इक्वेशन नंबर वन। तो मैं क्या निकालूंगा, पी ऑफ टू। तो पी ऑफ टू निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, put x is equal to two in equation number one. तो मुझे क्या निकलेगा यहां से, पी ऑफ टू निकलेगा, जो कि हो जाएगा two plus five multiply by x का वैल्यू टू। सॉल्व कर लो, टू फाइव टू ज़ा टेन, यानी पी ऑफ टू का जो वैल्यू आ गया वो आ गया टू प्लस टेन इज ट्वेल्व। तो पी ऑफ टू का वैल्यू निकल गया, पहला वैल्यू निकाल दिया पी ऑफ टू। अब पी ऑफ माइनस टू निकालूंगा, तो पी ऑफ माइनस टू निकालने के लिए एक्स के जगह पे क्या डालना है, माइनस टू डालना है। तो यहां पे मैं क्या लिखूंगा, यहां पे लिखूंगा put x is equal to minus two in equation number one. अब इक्वेशन नंबर वन में x के जगह पे माइनस टू डालूंगा, तो p x के जगह पे क्या डालूंगा, minus two is equal to two plus two plus five x, तो फाइव एक्स के जगह पे माइनस टू। सॉल्व कर लो तो two five multiply by minus two is minus ten, two minus ten कितना होता है, माइनस एट होता है। तो हमारा p ऑफ माइनस टू का जो वैल्यू आ गया वो आ गया माइनस एट। तो p ऑफ माइनस टू भी हमने निकाल दिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब तीसरा जो है वो है p ऑफ वन। तो p ऑफ वन यानी अब हमें क्या करना है, अब हमें पुट करना है x का वैल्यू वन, वन है ना, x का value put x is equal to one in equation number one. तो इक्वेशन नंबर वन क्या है, p ऑफ x, तो p ऑफ x के जगह पे वन हो जाएगा, टू प्लस फाइव एक्स के जगह पे वन, सॉल्व कर लो, two five one five, two plus five is equal to कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। तो p ऑफ वन हमारा वैल्यू आ गया सेवन, ठीक है, तो p ऑफ वन हमारा आ गया सेवन, ठीक है। तीनों वैल्यू मिल गए, p ऑफ टू मिल गया, p ऑफ माइनस टू मिल गया और p ऑफ वन मिल गया। तीनों के तीनों वैल्यू हमें बड़े आसानी से मिल गए। लेकिन हमें करना क्या है बच्चा, हमारा मेन इंटेंशन क्या है, हमें निकालना है then हमें निकालना है P of two plus P of minus two minus P of one, ये वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो P of to का वैल्यू है ट्वेल्व, ठीक है, प्लस है, प्लस लिख दिया। फिर P of minus two है, P of minus two का वैल्यू हमने ऑलरेडी निकाल रखा है जो कि है माइनस एट, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस एट, फिर माइनस है, minus P of one, P of one का वैल्यू है सेवन, ठीक है। तो इसको अगर हम सॉल्व कर ले तो आ जाएगा twelve plus minus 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 seven, तो ट्वेल्व माइनस एट होता है फोर, फोर में से सेवन क्या होता है, four minus seven is minus three. तो इस तरीके से हमारा आंसर आ गया, this is your final answer. तो इस तरीके से P of two, P of minus two और ये जो P of one था माइनस करके, तो हमारा फाइनली आंसर हमने निकाल दिया बच्चा, जो कि आ गया है माइनस थ्री। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि बहुत ही अच्छी तरीके से हमने ये समझा दिया आपको, बहुत अच्छी तरीके से आपको क्लियर भी हो गया होगा। एक आखिरी एग्जांपल है, इसको भी देख लो, फिर खत्म हो जाएगा हमारा Practice सेट। सेम वही चीज है, पी ऑफ एक्स बोल रहा है, ये वैल्यू दिया हुआ है, लिख दो यहाँ पे पी ऑफ एक्स जो है वो आपको दे रखा है two x cube minus five two root three x plus five, और हमें बोल रहा है कि P of five root three निकालना है, तो यानी कि आपको क्या करना है, put x is equal to five root three, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, x के जगह पे फाइव रूट थ्री जो है वो डालेंगे। ऐसा एग्जाम्पल हमने किया है पहले भी, पहले के एक्सरसाइज में। x के जगह पे क्या डालेंगे, फाइव रूट थ्री, ठीक है, प्लस क्यूब है ना, माफ करना, क्यूब है, two x cube minus five root three, x के जगह पे अगेन फाइव रूट थ्री, ठीक है। देखो थोड़ा क्रिटिकल हो सकता है मल्टीप्लीकेशन वगैरह में, इस पे ध्यान देना बस, और कुछ नहीं। चलो टू है, फाइव का क्यूब कितना होता है, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, twenty five five one twenty five, तो ये फाइव का क्यूब हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव, और रूट थ्री का क्यूब क्या हो जाएगा, root three multiply by root three multiply by root three, तो root three multiply by root three three होता है, three multiply by root three three root three हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री रूट थ्री, ठीक है, समझा? ओके, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, ये हो गया, बीच में है माइनस, ये है five root three multiply by five root three plus five, solve कर लो आगे, two multiply by one twenty five दो सौ पचास, दो सौ पचास मल्टीप्लाई बाय थ्री भी कर लो ना, साथ ही में कर लो, two multiply by one twenty five दो सौ पचास, दो सौ पचास multiply by three seven fifty root three, ठीक है, seven fifty root three minus five multiply by five is twenty five, root three multiply by root three is three plus five, solve कर लो आगे, सॉल्व कर लो, seven fifty root three minus twenty five three होता है सेवेंटी फाइव प्लस फाइव, तो लास्ट में हमारा आंसर आएगा seven fifty root three minus seventy five plus five कितना हो जाएगा, करके देखो, seventy five plus five is eighty, तो माइनस एटी, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो सेवन फिफ्टी रूट थ्री जो है उसके हिसाब से हमारा आंसर आ रहा है। चलो क्रॉस चेक कर लेते हैं ना, स्क्वायर है क्या, देखो माफ करना बच्चा, माफ करना मुझे, देखो ये पूरा क्वेश्चन को मैंने गड़बड़ कर दिया, अब आप मुझे <laughs> गालियां दोगे, देखो क्या गड़बड़ किया, ये क्यूब है भाई, स्क्वायर है, मैंने क्यूब कैसे ले लिया, मुझे तो डाउट हुआ ही था पहले से ही, ये क्यूब नहीं है बच्चा, ये स्क्वायर है, ठीक है। तो यहां से हमारा पूरा आंसर गलत हो जाएगा और मैं दोबारा से सॉल्व करवा देता हूं। बच्चे प्लीज मुझे माफ कर देना यार, देखो मेरे से गलतियां हो रही है, कोई बात नहीं, लेकिन ये गलतियां मैं जानबूझ के नहीं कर रहा हूं, समझ में आ रहा है बच्चा? ये तो आपको क्लियर है, इतना तो होता है यार टीचिंग में, ऑनलाइन टीचिंग में ये सब चीजें होती है, ठीक है, क्योंकि कोई करेक्ट करने वाला नहीं है यहाँ पे। जब हम ऑफलाइन पढ़ाते थे, जब मैं ऑफलाइन लेता था, तो मैं अगर गलती से क्यूब के जगह, स्क्वायर के जगह पे मैंने क्यूब लिख के सॉल्व कर रहा होता तो आप मुझे आवाज देते, अरे सर सर आप गलत कर रहे हो, लाइव तो नहीं है, रिकॉर्डेड है, इसलिए थोड़ी बहुत गलती हो जाती है। तो ये स्क्वायर है, देखो मैंने गलती से क्यूब लिख दिया था। इसके लिए मैं बोलता हूं एग्जाम में क्वेश्चन पेपर को जब देख के आंसर पे लिखते हो, आंसर शीट पे, तो बराबर देख के लिखना कि गलती से कहीं स्क्वायर का क्यूब ना हो जाए, क्यूब का स्क्वायर ना हो जाए। तो चलो सॉल्व करेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं भाई, कोई टेंशन नहीं आया। टू एक्स स्क्वायर था तो एक्स की जगह पे फाइव रूट थ्री डाला, इसका स्क्वायर करना है और कुछ नहीं, बस बाकी कुछ नहीं। तो ये टू है, मल्टीप्लाई बाय फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, रूट थ्री का स्क्वायर होता है three, minus five root three multiply by five root three plus five. चलो आंसर को आ जाएगा हमारा, two multiply by twenty five is fifty, fifty three होता है वन फिफ्टी, माइनस फाइव फाइव होता है twenty five, twenty five multiply by root three multiply by root three होता है थ्री प्लस फाइव, ठीक है। तो one fifty minus twenty five three होता है seventy five plus five eighty, one fifty minus नहीं बराबर ना, ट्वेंटी फाइव थ्री सेवेंटी फाइव ना, एक स्टेप बढ़ा देता हूँ, सेवेंटी फाइव प्लस फाइव, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, minus seventy five plus five, one fifty, one fifty minus seventy five plus five कितना होता है, minus seventy five plus five is minus सत्तर, बराबर। तो वन फिफ्टी में से सत्तर माइनस करो, अस्सी बचेगा। That's it, this is the question. तो P of five root three is equal to eighty, this is your final answer. और इस तरीके से हमने एकदम करेक्ट आंसर निकाल के यहाँ पे दे दिया, ठीक है बच्चा। तो क्लियर, इसी के साथ ये पूरा का पूरा हमारा Practice set होता है कंप्लीट। फाइनली दो लेक्चर लग गए ये खतरनाक Practice set को सॉल्व करने में, लेकिन ईजी है, थोड़ा सा लेंथी है। और एक चीज दिमाग खुला रखना, कभी भी क्वेश्चन जब आप लिख रहे हो तो क्यूब का स्क्वायर मत कर देना, स्क्वायर का क्यूब मत कर देना। ये मेरे साथ कभी कभार हो जाता है बिकॉज वी आर टीचिंग, हम पाँच पाँच आठ आठ घंटा लेक्चर्स पढ़ाते रहते हैं तो थक जाते हैं, तो ये आप समझ सकते हो, ठीक है। चलो बाकी चीजें होती रहेगी, आज के लिए इतना ही। इसी के साथ ये Practice set खत्म होता है। फिर एक ही Practice set बच रहा है इस चैप्टर का, वो भी बहुत जल्दी वीडियोस आपको मिल रहे होंगे, चेकआउट करते रहना। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों जरूर से कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने सारे दोस्तों के साथ। और अगर पहली बार आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ठीक है दोस्तों। तो चलो फिर जल्दी मिलेंगे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.